नमस्कार आप देख रहे हैं दौफुल जड़ी और मैं शूती फिल्म अभिनेता ब्रणवेर सिंग ने अपने इंस्टाग्राम पर अपने ससुर प्रकाश पादुकोर का एक वीडियो साजा किया है इस वीडियो में दिगज बैडमिंटन खिलाडी प्रकाश पादुकोर 1983 विश्वकप फाइनल की अपनी यादों को साजा करते हुए दिखाई दे रहे हैं 1983 में भारत ने वेस्ट इंडीज को हरा कर विश्वकप जीता था अपने ससुर के इस वीडियो को रणवीर सिंग ने अपनी आने वाले फिल्म 83 के प्रचार के हिस्से के तौर पर शेर किया है आई अब जानते हैं कि रणवीर सिंग ने अपने ससुर को इस दौरान कैसे सम्मोधित किया आपको बता दे कि अभिडेता ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर वीडियो साज़ा करते हुए अपने प्रिया ससुर के लिए एक प्यारा सा नोट लिखा उन्होंने लिखा कि The Living Legend of Badminton एक विश्व चैंपियन खुद और मेरे प्रिया ससुर प्रकाश पादुपोर्ट 1983 के विश्व कब की जीत की यादों को संदोते हैं अभी हाल ही में रंवीर सिंग ने UAE में कपिल देव, मोहिंदर अमरनाथ और सुनील का वजकर स्वहित क्रिकेटर के दिगजों के साथ 83 का प्रचार किया आपको बता दे कि दुबई के बुर्स खलीफा पर प्रदर्शित फिल्म के ट्रेलर को देखकर अभीनेता खुशी से जूम उठे थे दुनिया की सबसे उची इमारत पर चैंपियन एक्टर ने दुबई में अपनी हालिया प्रचार गतिविधी से वीडियो साजा करते हुए लिखा था और अब भारत की 1913 क्रिकेट विश्वकब जीत के बारे में प्रकाश पादुपोर ने क्या कहा आईये जानते हैं 25 June 1983 was a landmark day in the history of Indian sports. India won the World Cup for the first time, most unexpectedly. We were in Denmark at that time, I was playing professional badminton. I couldn't see the match live, trying to get the news either from radio or from BBC. When we heard that India had won the World Cup, I think it was unbelievable. India had beaten the mighty wrestling team in those days. That was a turning point for Indian cricket from what was a sport became a religion. जीत लिया है तो ये छड़ उनके लिए अविश्वस्नियत था. रन्वीर सिंग्द्वारा शेर इस वीडियो को अब तक एक लाख 24,000 से भी ज्यादा लोग देख चुके हैं और इस पर जम कर कमेंट भी कर रहे हैं। आई अब जान लेते हैं कि कब रिलीज हो रही है फिल् बहु प्रतिक्षत स्पोर्ट्स ड्रामा जो 1983 क्रिकेट विश्वकप में भारत की जीत पराधारित है 24 दिसंबर 2021 को सिल्वर स्क्रीन पर आएगी। कबीर खान निर्देशत इस फिल्म में रनवीर सिंग भारतिय क्रिकेट टीम के पूर्व कपतार कपिल देव की भूमिका निभाएंगे वहीं दीपिका पादुकोर्ट जो सह निर्माताओं में से एक हैं वे कपिल देव की ऑन स्क्रीन पत्नी की भूमिका निभा रही हैं तो आप भी ये वीडियो देखिए और अपने विचार हम तक ज़रूर पहुचाईए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ताती